हेलो एवरीवन, आज का हमारा सवाल है anisole on cleavage with HI gives. देखिए Anisole, Anisole क्या आता है आपका? बेंजीन, बेंजीन में ओ सी एच थ्री, ये ईथर है, एरोमेटिक ईथर है। जब इसको एच आई के साथ रिएक्ट करवाया जाता है, ट्रीट करवाया जाता है, तो ऐसे में ये क्या प्रोडक्ट बनाता है ये बताना है। तो बहुत ही सिंपल रिएक्शन है, ईथर का रिएक्शन है। तो ओ सी एच थ्री के साथ जब ये कंबाइन करेगा तो ऐसे में क्या होता है, एच आपको पता है एच प्लस आई माइनस में ब्रेक हो जाएगा, और ओ सी एच थ्री में हम लोग ऑक्सीजन और कार्बन का बॉन्ड को ब्रेक करते हैं, ठीक है। एस एन वन रिएक्शन टाइप होगा। इस रिएक्शन में यहाँ से बॉन्ड को हम ब्रेक नहीं कर सकते, इस कार्बन ऑक्सीजन के बॉन्ड को हम ब्रेक नहीं करते हैं, क्योंकि यहाँ पे ये बेंजीन से लगा बॉन्ड है, ये आपका एरोमेटिक बॉन्ड है, जिसमें क्या होगा, रेजोनेंस के कारण ऑक्सीजन का लोन पेयर बेंजीन रिंग के साथ रेजोनेंस है, जिसकी वजह से यहाँ पे पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ जाता है, और इस वजह से ये बॉन्ड काफी स्ट्रांग हो जाता है, और इसलिए बेंजीन और ऑक्सीजन के बीच का बॉन्ड आप ब्रेक नहीं कर सकते हो, इतना इजी ब्रेक करना नहीं होगा। इसलिए हम लोग यहाँ पे इस ऑक्सीजन कार्बन के बॉन्ड को ब्रेक करते हैं। इससे चार्ज सी ओ पे चार्ज माइनस आएगा, सी पे प्लस आएगा, क्योंकि ओ पे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ठीक है। देखो यार ये एक्चुअल में मैकेनिज्म नहीं है, क्वेश्चन को सिंपल वे में एक्सप्लेन करने के लिए मैं टेक्निक यूज कर रहा हूँ। एक्चुअल में यदि मैं बात करूँ तो क्या होता है, जो एच आई एसिड है, सबसे पहले ये एच प्लस और आई माइनस में आपका ब्रेक होगा, ऑक्सीजन के पास लोन पेयर जो है वो एच प्लस गेन करता है, फिर उसके बाद बाद में ब्रेकिंग होता है। लेकिन जितने भी ऑर्गेनिक रिएक्शन है उसको आप एनायन और केटायन में तोड़कर, प्लस माइनस में तोड़कर प्रोडक्ट आप बना सकते हो। 90% केसेस में आप ये कर सकते हो। तो इसलिए हम इजी पाथ फॉलो कर रहे हैं ताकि आपको समझने में भी ईजी हो और आपका समय भी बचे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने बॉन्ड ब्रेक किया, O minus C S three plus, O minus को हम एच प्लस के साथ जोड़ देंगे, सी एस थ्री प्लस को आई माइनस के साथ जोड़ देंगे, तो आप समझ गए होंगे प्रोडक्ट क्या मिलने वाला है। यहाँ ओ माइनस के साथ मैंने एच लगा दिया और सी एस थ्री प्लस के साथ मैंने लगा दिया आई। तो इस तरह से जो फाइनल प्रोडक्ट आपको मिलेगा वो है फेनॉल प्लस मिथाइल आयोडाइड। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे आप देख लो क्या होगा, तो आंसर जो थर्ड है, ऑप्शन थर्ड जो है वो आपका इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा। Hope you understand this question. Thank you for watching video.